रोज़ रोज़ अगर आप नाश्ते में वही पोहा उपमा खाकर बोर हो गए हैं तो आज हम बनाएँगे पोहे से एक बहुत ही बढ़िया recipe जो आपको बहुत पसंद आएगी। चलिए बनाते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी पोहा। ये मीडियम साइज़ वाला पोहा है जो बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होता है और ज़्यादा पतला भी नहीं होता है। तो इसमें हम डालेंगे पानी। तो ये लगभग मैं डेढ़ गिलास के जितना पानी डाल करके पोहे को अच्छे से वॉश कर लेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारी डस्ट होती है। तो ये देखिए जो गंदा पानी था वो हमने हटा दिया है और इसके बाद पोहे को हम लगभग 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे जिससे कि पोहा अच्छे से फूल जाएगा। ये देखिए 10 मिनट बाद पोहा हमारा अच्छे से फूल चुका है। तब आपको इस तरह से अच्छे से मसल लेना है, यानी कि बढ़िया से मसल लीजिए। फिर डालेंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दो चम्मच खट्टा दही लेना है आपको, इससे टेस्ट बढ़िया आएगा, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच जीरा और ये है चावल का आटा। तो यहाँ पर लगभग एक बड़ा चम्मच में चावल का आटा डाल रही हूँ बाइंडिंग के लिए। आप चाहें तो चावल के आटे की जगह सूजी को बारीक पीस के भी डाल सकते हैं। तो बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। थोड़ा सा हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसी में हमने आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा भी डाला है, जिससे कि हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही बढ़िया स्पॉन्जी बनेगा। थोड़ा सा तेल डालेंगे आधा चम्मच के जितना और एक बार फिर से इसे अच्छे से मसल लेंगे। तो ये हमारा जो नाश्ता का डो है वो तैयार है। छोटा सा पोर्शन लेंगे, इस तरह से बॉल्स बनाएँगे, फिर बीच में हम इस तरह से गड्ढा कर देंगे। ये देखिए, इससे क्या होगा कि हमारा जो नाश्ता है वो बहुत अच्छे से पकेगा। तो ये हम बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं बनाएँगे, छोटे साइज़ के बनाएँगे। जैसे हम पेड़े वगैरह बनाते हैं ना, उतना ही साइज़ रखेंगे और बना करके सारे एक प्लेट में ऐसे तैयार करके रख लेंगे। तो देखिए मैंने सारे बनाकर रेडी कर लिए हैं। कढ़ाई में रखेंगे एक से डेढ़ गिलास के जितना पानी गर्म होने के लिए। इसके ऊपर एक जाली रख देंगे, पानी में बढ़िया से उबाल आने देंगे। जब उबाल आ जाएगा तो ये जो हमने नाश्ता तैयार किया है उसे हमें स्टीम करना है। तो इस तरह से हम पूरी जाली के ऊपर बढ़िया से अरेंज कर देंगे। तो एकदम चिपका के नहीं रखेंगे, थोड़ी थोड़ी दूर पे रखेंगे क्योंकि ये नाश्ता जो है वो अच्छे से फूलेगा, क्योंकि हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला है। अब हम इसे कवर करके 10 मिनट तक पकने देंगे। तो 10 मिनट पकने के बाद ये नाश्ता कुछ इस तरीके का हो गया है। इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा। तो नाश्ता हमारा रेडी है। इसे हम साइड में रख देते हैं। तड़का तैयार करेंगे। कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच तेल, आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग डाल देंगे। फिर डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम प्याज को थोड़ा भूनेंगे और प्याज के साथ साथ एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। तिल बहुत ही हेल्दी होते हैं और तिल से हमारा जो नाश्ता है वो देखने में भी बढ़िया लगेगा। चुटकी भर हल्दी पाउडर डालेंगे। एक छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दिया हमने। अच्छे से मिला देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे पका लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। थोड़े से हम इस पर चिली फ्लेक्स डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे अपना ये तैयार किया हुआ, स्टीम किया हुआ नाश्ता। आप चाहें तो इस तड़के के बिना भी इसे chutney के साथ खाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। बट अगर आप इस तरह से इसमें एक तड़का लगाते हैं तो इसमें आपको chutney की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो बस अच्छे से मिला देना है। तो बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगेगा तड़के में मिक्स करने के लिए। तो बढ़िया से हमारा जो नाश्ता है वो तैयार हो गया है। इसे हम निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट में। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे जिससे कि ये देखने में अच्छा लगेगा। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही स्वादिष्ट पोहे का ये नाश्ता बनकर तैयार है। रोज़ रोज़ वही सिंपल सा पोहा खाकर ऊब गए हों अगर आप, तो इस तरह से पोहे की इस recipe को बनाइएगा। इसे मैंने सर्व किया है शेजवान chutney के साथ। आप इसे हरी chutney के साथ, टोमेटो केचप के साथ या अपनी पसंद की chutney के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो recipe को ट्राई कीजिएगा और आपको हमारी recipe कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।